बुड मॉरीं एस्टोरेंट्स वेल्कम टू आवर ऑनलाइन ग्लास एस्टोरेंट्स आज मैं क्लास 5 को पढ़ाने जारी ही जैसा कि मैंने लिख दिया है क्लास 5 सब्जेक्ट जो है वो इंगिस लिट्रेचर है चैप्टर 3 आपका पढ़ाई हो रहा है वो डिट इट यह किस न व्रहोंने सवाल पूछा कि क्या आप उनका छेहरा देख पाई मिसेज महनी से सवाल पूछा I just have I just got a glimpse मैं केवड उनका जहल . तो मिस जम्हनी को मैंने सिर्फ उनका जहलक देखा इसलिए मैंने इसलिए उनका जहलक देखा both of them had long hair but one had a beard उन लोगों के लंबरी बाल थे वा तब दो उनों ने जवान आदमी को देखा था तो दोनों के लंबरी बाल थे लेकिन एक को दाड़ी थी लेकिन उसमें से एक आदमी को जो थी वो दाड़ी थी आप्टाते इंडेस्टिकेशन तब पुलिस राउंडेट अफ फाइप में को मैच देस्क्रिप्शन गिवें बाई ओल गविपनेश जाच परताल के बाद जब जाच परताल कुरा कंप्लीट हो गिया उसके बाद सभी गवाहों द्वारा दिये गए वीबरं से मेल खाने वाल पुलिस ने पाच लोगों को पकड़ा और उसे बंद कर दिया जेल में बंद कर दिया इंस्पेक्टर बेला मिंच कॉल्ड द फाइप सस्टेक्ट टु हर रूम और पुश्वान देन इन डिटेल इंस्पेक्टर बेला मिच ने पाचों संदिग्दों को अपने कमरे में बुलाया और उनसे विस्तार से सवाल किया और जोग पाच जो संदिग पकड़े गया थे जितों उनको शक था पाच लोग जो पकड़े गया थो उनको अपने मूल में बोलाया अपने कमरें बोलाया और फुलिस ने उनसे सवाल पुछना शुरू कर दिया विस्तार में सवाल पुछा अध़ इंड ऑप्टर दे दा फुलिस अरेस्टेड वन अप्टा में उस नेम वोज गर्टू दिन के आंत में पुलिस ने उसमें से एक आदमी को गिरफ्तार कर लिया उसका नाम गर्टू था जब दिन खतम हुआ जब पुरा इंवेस्टिगेशन खतम हो गया पुछ तास खत है कि ऐसा उसने क्यों किया पुलिस ने क्यों किया उस गट्टू को क्यों भी रफ्तार किया इंस्पेक्टर बेला मिंच आस्क इच सस्पेक्ट ट्राई ऑन दा शू फांड इन दा गार्डन बागीचे में जो जूता मिला था उस जूते को इंस्पेक्टर बेला मिंच ने ज जो भी संदीक दायम होए थे, जिन्टों उनको शक्ता पाच रोगों को जो की रफ्तार किया गिया था, उन्हें पहंडे के लिए बेला में उन्च ने कहा, इस एक स्थूरा में फिट हो गिया जो छोटा पतला अदमी था जिसके अर्फिटा पाचो मेंसे इक आधमी जो था गट्टू आम का ज जो आ चोट ओरlar पतला अदमी था और उसके दूठा पूरस प्याडल में घूट हो एक सताथे व्यागोर कालेजन